न्यूज़ आप देख रहे हैं दोस्तों, इंटरनेशनल न्यूज़ है। इंटरनेशनल न्यूज़ पर हम चर्चा करें, राइटर से इस न्यूज़ को लिया गया है। न्यूज़ क्या है? न्यूज़ बहुत तनाव देने वाला है, न्यूज़ चिंता करने वाला है। राइटर्स ने न्यूज़ को कवर किया है। पुतिन से Moscow to place nuclear weapons in Belarus, US react. Putin, साल भर से बातें इन्हीं पर हो रही है। चाइना के राष्ट्रपति शी जिनपिंग मॉस्को की यात्रा पे थे, बारह बिंदुओं पर उन्होंने चर्चा की और उसके बाद ऐसा उम्मीद लगाया जा रहा था कि हो सकता है कि अब विश्व जो है वो शांत हो जाए, लेकिन फिर पुतिन जो है वो सब कुछ को चेंज करके एक नए तरीके से जो है वो बात कर रहा है। पुतिन ने जो है वो क्या किया है, पुतिन के बारे में अगर हम बात करें तो पुतिन ने एक नया ही बातें जो है वो रख दिया है। पुतिन ने क्या बातें की हैं? पुतिन ने कहा है कि belarus में वो परमाणु हथियार जो है वो तैनात करेंगे। नाटो जो है उससे घबरा गया है। नाटो कह रहा है कि पुतिन का ये बहुत ही खतरनाक और गैर जिम्मेदाराना कदम है, ठीक है ना। रशिया चाइना न्यूक्लियर को समाप्त करने के बारे में बात कर रहे थे, मीटिंग हुई मॉस्को में, belarus में, लेकिन जैसे ही परमाणु बम तैनात करने की बात की तो चीन का जो पीस प्लान था, जिसके साथ ये उम्मीद लग रही थी कि चीन जो है वो ग्लोबल पावर बनना चाहता है, जिसके बाद ये उम्मीद लग रही थी कि हो सकता है कि चाइना जो है अमेरिका की जगह ले ले, क्योंकि चाइना ने सऊदी अरब, ईरान, लग रहा था कि यूक्रेन और रशिया को भी जो है वो शांत कर दे। लेकिन ये क्या, जहां पूरा विश्व जो है वो चाइना की तरफ देख रहा था कि चाइना हो सकता है इस रूस को बंद, रूस के इस युद्ध को, रूस के इस हमले को जो कि यूक्रेन पर हो रहा है उसको बंद कर दे, यहां तो कुछ और भी हो रहा है। पुतिन के दिमाग को समझना बड़ा ही मुश्किल है। पुतिन की चाल किधर होगी ये भी समझना बहुत मुश्किल है। पुतिन ने सीधे ये कहा belarus में हम क्या करेंगे, परमाणु बम तैनात करेंगे, और पीस प्लान को इन्होंने उठाया और साइड कर दिया। क्या चल रहा है पुतिन के दिमाग में, क्या करना चाहते हैं पुतिन, किसी को नहीं पता। तो चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग रूस की यात्रा पर गए थे, हम ये बात कई दिनों से कर रहे हैं। रूस के राष्ट्रपति से मुलाकात भी की, यूक्रेन को साथ लेकर पीस प्लान बनाने की कोशिश भी की। रशिया ने यह भी कहा हम तो तैयार हैं, पश्चिम इस बात को समझे तब ना। यूरोपीय देश भी जो है वो मानकर चल रहे थे कि जिनपिंग के दबाव में पुतिन ये समझौता कर लेंगे, लेकिन अब रूसी राष्ट्रपति belarus में जो tactical nuclear हथियार तैनात कर रहे हैं, इसका माजरा जो है वो नहीं समझ में आया। Russia to deploy tactical nuclear weapons in Belarus, ये एक अगली न्यूज है। रूस यूक्रेन के बीच में ये जो भी चीजें चल रही हैं इसको समझना थोड़ा सा अलग टाइप से है, ठीक है, क्योंकि रूस जो है अपने पड़ोसी देश belarus में टैक्टिकल हथियार, न्यूक्लियर जो न्यूक्लियर हथियार है उसको तैनात कर रहा है। और चीन के विशेषज्ञ इस बात की चिंता भी जता रहे हैं कि जिनपिंग का जो प्रयास था वो और भी ज्यादा जटिल हो चुका है और इसके अलावा परमाणु हथियारों का जोखिम जो है वो बढ़ गया है। वहीं व्हाइट हाउस यानी कि अमेरिका जो है वो कह रहा है कि देखिए अभी तक तो हमें ऐसा कोई संकेत नहीं दिख रहा है जिससे कि हमें लगे कि रशिया जो है वो परमाणु हथियारों का इस्तेमाल करने का प्लानिंग कर रहा है।
शनिवार को राष्ट्रपति पुतिन के हवाले से जब ये खबर आई कि रूसी जो है वो 10 एयरक्राफ्ट जो है वो belarus में तैनात किए गए हैं जो कि tactical nuclear हथियार ले जाने के लिए सक्षम होंगे। रूसी राष्ट्रपति का दावा है कि belarus में परमाणु हथियार रखने में न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन एग्रीमेंट का उल्लंघन नहीं होता है, यानी कि एनपीए का उल्लंघन नहीं होता है और रूस किसी भी तरह की टेक्नोलॉजी या कंट्रोल जो है वो belarus को नहीं दे रहा है। अब सी जिनपिंग की भी इसमें काफी आलोचना हो रही है। पुतिन ने जैसे ये घोषणा की तो सब ये कह रहे हैं कि सी जिनपिंग मॉस्को की यात्रा में गए क्यों, और मॉस्को की यात्रा पे जाने के बाद ही सारा चीज सुनने में आ रहा है। यानी कि पुतिन और जिनपिंग जो संयुक्त एक वार्ता कर रहे थे, संयुक्त एक वक्तव्य दे रहे थे, जो एक बयान दिया उन्होंने जिसमें उन्होंने कहा कि देखिए हम सभी जो है परमाणु संपन्न देश हैं और हमें अपने हथियारों के को इस हिसाब से करना चाहिए कि उसका दुरुपयोग ना हो, हमें अपने हथियारों को सीमा के बाहर तैनात नहीं करना चाहिए। इन सारी चीज़ों पर उन्होंने बयान दिया और अचानक belarus पहुंच गया russia का nuclear weapons. तो ये सारी बातें जो है वो समझ में नहीं आ रही है और चाइना के जो विशेषज्ञ हैं वो भी इस पर काफी ज्यादा हैरान है। ठीक है, तो ये भी एक बात हम कह रहे हैं, लेकिन इसके पीछे कारण क्या है उसके ऊपर भी बात कर रहे हैं। हम ये भी जानेंगे कि भैया पश्चिम देश जो कि पीस प्लान को नहीं समझ रहे थे या पीस प्लान के ऊपर अभी तक हम लोग ये कह रहे हैं कि हो सकता था कि पीस प्लान कुछ अच्छा करेगा, कुछ शांति लाएगा, लेकिन कुछ नहीं। ठीक है, तो ये सारी चीजें जो है, लेकिन फिर प्रश्न ये उठ रहा है कि पुतिन जो है ये तैयार क्यों कर रहे हैं, जिनपिंग की कोशिशों पे पानी फेर देंगे पुतिन, है ना। इसके अलावा आप देखें आपके स्क्रीन पर US breaks silence over Russia nuclear move. ठीक है, अब आप देख रहे हैं कि nuclear weapons russia belarus के ऊपर हम चर्चा कर रहे थे और एक बार अपने मैप स्क्रीन पर आप एक मैप को जब देखेंगे तो उस मैप को देख के आपको समझ में आएगा। दोस्तों आपके स्क्रीन पर ये belarus नजर आ रहा है, ये यूक्रेन नजर आ रहा है और इस तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको russia नजर आ रहा है। ठीक है ना, ये आपको russia नजर आ रहा है, ये belarus नजर आ रहा है और ये यूक्रेन नजर आ रहा है। आपको स्क्रीन पर ये रेड रेड लाइन से एरो नजर आ रहा है जो कि नीचे की तरफ साउथ की तरफ देखने को मिल रहा है। और russia ने यहीं से जो है belarus के सहयोग से जो है वो क्या किया था, आपके यूक्रेन के अंदर जो है वो घुसपैठ की थी, है ना। Belarus involvement in 2022 Russian invasion of Ukraine आपको देखने को मिल रहा है। ठीक है, इसमें कुछ मार्क्स हैं, जैसे कि इस मार्क को बहुत ध्यान से अगर आप समझोगे तो इस मार्क से आप समझ सकते हैं कि किस किस प्रकार से पूरी घटना जो है वो आगे बढ़ रही थी। ये आपको जो ये स्क्वायर टाइप का दिख रहा है, ये रशियन टेम्पोररी बेस आपको नजर आ रहा है, जहां जहां आपको स्क्वायर टाइप का यहां नजर आ रहा है, ये नजर रेक्टेंगल टाइप का आपको नजर आ रहा है, है ना। दूसरा क्या है, जहां जहां आपको झंडा नजर आ रहा है, रशियन परमानेंट बेस बन चुका है, ठीक है ना। जहां आप देखिए कि आपको यहाँ झंडा टाइप का अगर देखने को मिलेगा, ठीक है, तो आप समझिए कि यहाँ russia का जो है वो परमानेंट बेस है, जैसे कि आपको ये नजर आ रहा है, है ना, आपको ये नजर आ रहा है, ठीक है।
जहां जहां आपको ये हवाई जहाज की लग रहे हैं वो Belarus मिलिट्री एयरबेस जो है, जो कि Russia एयरफोर्स यूज कर रहा है यूक्रेन पे बम गिराने के लिए, वो आपको देखने को मिल रहा है। तो आप ये देखिए आपके स्क्रीन पर जो है ये Belarus में वो हवाई अड्डे हैं जिसका Russia जो है वो क्या कर रहा है, यूज कर रहा है, किसके ऊपर, यूक्रेन के ऊपर बम वर्षा करने के लिए। एच नाइन से आपको दिख रहा है, तो एच जो भी आपको दिख रहा है ये आपके टेम्पोररी हेलीकॉप्टर बेस थे, ठीक है, जो कि Russia यूज कर रहा था। इसके अलावा ये आपको एविडेंस मिसाइल लॉन्चेस, ये आप ये देख रहे हैं, है ना, ये आपका evidence witness report and photos of missile launches की यहाँ से मिसाइल लॉन्च जो है वो Belarus की जमीन से जो है वो कौन कर रहा था, Russia कर रहा था, ये आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा जो ग्रीन आपको रेक्टेंगल दिख रहा है वो परमानेंट बेस है, किसका, Russia का। तो आप देखिए कि परमानेंट बेस आपको Russia का जो है वो आपको देखने को मिल रहा है, वो भी कहां, आपके Belarus में देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि Belarus का प्रयोग जो है वो Russia के द्वारा किस प्रकार से जो है वो किया जा रहा है। लेकिन फिर प्रश्न ये उठ रहा है कि पुतिन जो है वो तैनात क्यों कर रहे हैं हथियार, और शी जिनपिंग की अभी एक सप्ताह की यात्रा हुई और इसी सप्ताह जो है स्पेन के प्रधानमंत्री से भी जो है शी जिनपिंग मिलेंगे और माना जा रहा है कि इस मुलाकात के दौरान रूस और यूक्रेन के बीच शांति के जो भी बातचीत के मुद्दे हैं उस पर चर्चा होगी। लेकिन इसके अलावा एक उम्मीद और भी कही जा रही है कि फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रों और यूरोपीय संघ के अध्यक्ष जो हैं जिनका नाम है उर्सुला वॉन डेर लेयन, वो भी चीन की यात्रा पे जो है वो अगले हफ्ते जाने वाले हैं। बीजिंग के युआन वांग सैन्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान में जो शोधकर्ता हैं जिनका नाम है झोउ चेनमिंग, वो ये कहते हैं कि पुतिन का ये जो फैसला है ये पश्चिमी देशों और रूस के बीच के तनाव को जो है वो और बढ़ा सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि चीन अपने प्रयास जो है वो जारी रखेगा, लेकिन पुतिन शांति समझौते से पहले दबाव बनाकर उसका लाभ उठाना चाहते हैं। 1990 में अगर हम बात करें तो पहली बार Russia ने जो है वो क्या किया था, अपने देश के आ, सीमा के बाहर जो है परमाणु हथियार जो है रखे थे। 1990 के पहले सोवियत संघ के परमाणु हथियारों की तैनाती जो है वो अपने सीमा के बाहर हमें देखने को मिल रही थी। उसके बाद 2023 में हम क्या देख रहे हैं कि राष्ट्रपति vladimir putin जो है Belarus में जो है वो तैनात कर रहे हैं अपने परमाणु हथियार को। पुतिन ने यह भी कहा कि इसमें कुछ भी असामान्य नहीं है, क्योंकि अमेरिकी सहयोगी देशों में भी परमाणु हथियारी तैनाती जो है वो यूएसए के द्वारा कई दशकों से की जा रही है, तो Russia अगर कर रहा है तो इसमें क्या दिक्कत है। बातों को आप समझ रहे होंगे, है ना, जिस पर कि हम लोग बात कर रहे हैं। लेकिन एक फिर से प्रश्न उठता है, प्रश्न ये उठता है कि ये सारा का सारा मामला आया क्यों और ऐसा क्या हुआ था जब पुतिन और शी जिनपिंग यात्रा कर रहे थे, तो उस यात्रा के बाद यानी कि शी जिनपिंग की यात्रा के बाद ऐसा क्यों स्टेप उठाया गया, उस पर भी हम बात करेंगे। तो थोड़ा सा ध्यान से इस इमेज को आप देखिए और इस इमेज पर जो लिखा हुआ है इसको समझिए। ब्रिटेन के किस हथियार से घबराए हुए हैं पुतिन। अब इसको थोड़ा सा समझना होगा कि जब शी जिनपिंग मॉस्को की यात्रा पे थे, पुतिन के साथ वो सभी चीजों को शांति से समझाना चाहते थे, उसी समय यूक्रेन में कुछ घटना घट रही थी और घटना यूके की मदद से घट रही थी।
जिसके बाद जो है वो पुतिन जो है वो गुस्से में आ गए। यूके ने जो है, यानी कि ब्रिटेन ने जो है वो यूक्रेन को हथियार दिया है, और जो हथियार दिया है, और ये हथियार कब दिया है, जब जिनपिंग जो है वो मॉस्को में बैठे हुए थे, यानी कि जिनपिंग जब मॉस्को में बैठे हैं वहीं यूक्रेन ने एक हथियार पकड़ा दिया है। हथियार का नाम है चैलेंजर टू टैंक। ठीक है, अब ये जो रूस और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा है उसमें ब्रिटेन का ये हथियार जो है, ये जो टैंक है, वो उनके बीच के तनाव को और बढ़ा दिया है। ब्रिटेन की कम क्षमता का यूरेनियम से लैस ये जो टैंक है, ये इसके जो गोले हैं वो यूक्रेन को में जो है वो भेजे जा रहे हैं, और उसको लेकर पुतिन ने जो है ब्रिटेन को कड़ी चेतावनी दी है। साथ में चीन के राष्ट्रपति के बातचीत के बाद पुतिन ने जो है वो ब्रिटेन को आगाह भी कर दिया है कि ऐसा कुछ ना करें। ठीक है, रूस के जो राष्ट्रपति हैं vladimir putin, उन्होंने यूक्रेन युद्ध के बीच में जो है जो चेतावनी दी है, उस चेतावनी के माध्यम से यह कहा है कि ब्रिटेन जो यूरेनियम से लैस ये जो टैंक भेजने वाले जो गोले भेज रहा है, रूस इसकी जवाबी कार्रवाई करेगा और ऐसा ना हो कि इस जवाबी कार्रवाई में ब्रिटेन को भी जो है इसकी सजा भुगतना पड़े। अब ब्रिटेन अपने जो चैलेंजर टू युद्धक टैंक है, ये पूरा का पूरा यूरेनियम से लैस है, और पुतिन ब्रिटेन के रक्षा मंत्री से के जो बयान है उस पर अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं, इस पर पूरी बातें भी कह रहे हैं कि कह रहे हैं कि ये सही नहीं है, कोशिश करें। अब पूरा का पूरा मामला आपको समझ में ये आ रहा होगा कि मामला हो क्यों रहा है, क्यों इस प्रकार से जो है वो russia जो है वो अपने जो है हथियार जो है वो belarus में रख रहा है, इसके बारे में भी आप जान रहे हैं। ठीक है, इस चीज को भी आप समझ रहे हैं कि असली बवाल जो है भैया यही है। ठीक है ना, तो ब्रिटेन के बारूद से दहशत में पुतिन, ये सारी चीजें हैं। ठीक है, इस पर हम लोग बात कर रहे थे। तो ये रहा दोस्तों आज का सेशन, कैसा लगा जरूर बताइए, है ना, कैसा लगा आप लोग को ये सेशन, किस प्रकार से लगा, इस पर भी जो है अपना राय जो है जरूर दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों आपके लिए Unacademy पर जो है वो काफ़ी कोर्सेस हैं, है ना, ANUP10 कोड के माध्यम से आप Subscription लेकर जो है इसका लाभ उठा सकते हैं, ANUP10 इसका लाभ उठा सकते हैं। और रिकॉर्डिंग में भी अगर आप सेशन को देखें तो अपना फीडबैक जो है जरूर दें। इसके अलावा ये आपका UPPSC पे अचूक बैच चल रहा है, यूपीपीसीएस प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए, UPPSC प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए सीसेट का बैच है, काफ़ी सारे एडवांटेज एंड एडवांटेज का फायदा उठाए। तो चलिए दोस्तों, फिर होगी आप सभी से मुलाकात अगले कुछ सेशंस में। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, हंसते खेलते मुस्कुराते हुए जीवन का आनंद लीजिए। जय हिंद, जय भारत।